और दूसरी बात दोस्तों एक चीज़ और मैं बताता चलूँ शाजापूरी कबूत्रों के अंदर आपको जो इनके बच्चे निकलवाएंगे तो जो बच्चे आप उड़ाएंगे तो वो पहले साल कबूत बच्चे नहीं उड़ाएंगे यह मेरा तजर्बा है असलामु आलेकुम नमस्कार सच्काल अदाब दोस्तों मैं हूँ रिजवान अली साबरी और आप देख रहे हैं आपका अपना चेरिनल जेपू टॉक पीजन्स तो दोस्तों जैसा कि आप देखते हैं मैं शोखीन हूँ पुरानी नसलों का और पुरानी नसलों से आपको रूबरू कराता आया हूँ इस जेपू टॉंक पीजन्स चैनल के उपर यहां पहले आपने वीदियो देखी इसे लाल गंडेदार कबूतरों का बाजरे कबूतरों का तो दोस्तों मैं आपको शोख खरवा रहा नसल है वो यही है तो आप देखें किस तरीके के ये कबूतर हैं बिल्कुल आपको दिख रहे होंगे ये खुले हुए कलर के नहीं है डाग बिल्यू कबूतर आपको नजर आ रहे होंगे शाह जहां पूरी कबूतर ये देखें आप क्या ला जवाब और बेमिसाल किसम का ये जोड़ा आपको नजर आ रहा होगा और ये सब आपको देखने को मिलेंगी ये सी नाया अब नाया अब नसले ये पूटो अप पीजन्स चेनल के उपर तो मैं आपको इस शाय जहां पूरी नर का शोख करवा देता हूँ पकड़ें साथ ये है नर बड़ा लाजवाब और बे चोखी हिन हजरात हैं वही रखते हैं तो आप देख सकते हैं किस दर्जा खूबसूरत और पुरानी नसलों के ये कबूतर आप देख रहे जेपू टॉटो पिजन्स चेनल के उपर तो दोस्तों आप देखते रहें और मज़े लेते रहें इस तरीके की नसलों के ये देख आप छोटी चोँच के अंदर शाजापूरी कबूतर तो दोस्तों आपने देखे शाजापूरी कबूतर और ये छोटे छोटे इनके पंजे यही इनकी खासियत है और ये इनकी सिंगल दुम बहुती उम्दा और बहतरी इनके पर आप देख सकते हैं किस तरीखे के डाक कलर के कबूतर और दोस्तों मैं हमेशा बताता है हूँ ये हैं शाहजापूरी कबूतर और इनकी एक एवरेज उड़ान होती है क्योंकि ये पुरानी नसलों के हैं कि बहुत ज्यादा आप सोचें कि ये उड़ेंगे तो इतना ज्यादा नहीं उड़ते लेकिन इनकी एक एवरेज उड़ान है अगर गर्मियों के आप मान के चलें दिन हैं तो ये तीन चार पाँच तीन चार बज़ा देंगे और सर्दियों में ये शाम को 6-7 बज़े तक कि इनकी अमूमन उड़ान पाई जाती है बाखी उससे ज्यादा भी उड़ सकते हैं मैं ये भी नहीं कहता कि उससे ज्यादा नहीं उड़ते होंगे बहुत उड़ते हैं तो एक एवरेज अगर आप लगाएं क्यूंकि ओरिजनल्टी के उपर हैं बाखी तो फिर इसके अंदर ओडिनरी जो हरे कबूतर होते हैं वो क्रोस करते हैं तब जाकर के इनकी उड़ान जो है और ज्यादा अच्छी हो जाती है और दूसरी बात दोस् और उनकी उड़ान बढ़ेगी क्यों साब आप भी उड़ाए हुए जानते हैं आप इस तरहीं अलग बन जाता है और उसी के साथ साथ इनकी परवाज जो है वो बढ़ती जाती हर साल मतलब आप शुब पहले साल पहले साल जब आप उड़ाएंगे तो यह च्छत पर बेड करवाऊंगा दोस्तों लेकिन ऐसा शो करवाऊंगा कि आपको मज़ा आजाएगा यह देखें आप बड़ा जबर्दत दोस्तों देखने में नहीं आते अब इस तरीखे के कबूतर बड़े ही लाजवाब और बेमिसाल किसम के कबूतर आप यह देख रहे हैं जेपूटोंक यह पर देख लें किस तरीखे के इनके यह पर हैं तो आप यह पर भी देख ले माशालला पर कटे कबूतर हैं जोड़ों के अंदर बहुत अच्छी मादा लगाई हुई है माशालला यह देखें आप इसी के साथ मैं आपको नेक्स्ट पेर का शोक करवाता हूं यह नर का और आप इसका शोक कर लें बहुत ही उम्दा और बेहतरीन तो आपने देखा ये नर कबूतर एक बार और आपको दिखा दूँ गे देखिया और इसकी मादा का भी मैं आपको शोक करवाऊंगा ये इसके पर देख ले पहले कि इस तरीखे के इसके पर आपको नदर आ रहे हैं खौद उम्दा और बेहतरीन कबूतर ये शायजापुरी और ये मादाrit से लगाई वी है तो ये अब्दूल भाई ने लगाई हुई है मादा तो इस मादा का भी मैं आपको शोक करवाऊंगा मादा भी बहुत अच्छी है आप ये पेर का शोक कर सकते हैं फेले वाय यार वाई मज़े आ गए अब्दूल भाई माशालला आपने दिल खुश कर दिया बहुत ही बहतरी नाजवाब और बेमिसाल किसम के ये कबूतर आप देख रहे हैं जेपू टोक पीजानस चेनल के उपर तो ये मादा का शोक इसकी भी आँख देख लेंगे आप किस तरीखे की ये आँख रखती है मादा कबूतरी ये जोड़ा लगाया तो मैंने आपको ये दो जोड़ों का शोक करवाया दोस्तों आप देखें किस तरीखे के ये कबूतर हैं शाजापूरी बहुत उम्दा और बहतरी नाजवाब बेमिसाल इसीके साथ आप जेपूत टॉंक पीजंस चैनल सब्सक्राइब कर दे, नीचे दीव बटन को प्रेयर्स कर दे लाल बटन को और साथी साथ बेल आइकन का बटन प्रेस कर लें ताक्के आपको जेपू टॉंक पीजन्स चेनल के पर जितनी भी पुरानी नसले देखने को मिलें उनका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुचे तो दोस्तों इसी के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहता हूं तो दोस् मारा थास ब्रेस कर साथ मिले पहले प्रेस कर दोस्तों भी प mulherाण तो झाल प्रेस के साथ ल Jenna, का दोस्तों एक्क्ले का य प刃 जनार नहीं है उसाश्या आप एनी फुरा कर जोस्तों प्रेस कर सक्का बटनी पहलेदों झासलें।